Madhya Pradesh में आज घुटना तोड़ पॉलिटिक्स का क्लाइमेक्स देखने को मिल सकता है। दरअसल अपने बयानों से सुर्खियों में रहने वाले BJP विधायक Rameshwar Sharma ने कुछ दिनों पहले कहा था कि कांग्रेसी अगर आपके घर आए तो उनके घुटने तोड़ दो, जिसका जवाब देने आज Digvijay singh उनके आवास जा रहे हैं। तो Rameshwar Sharma ने भी दिग्गी राजा के स्वागत की तैयारियां कर रखी हैं।
रामधुन तो सभी के सद, सद्बुद्धि के लिए होता है और भगवान की राम की कृपा से ही सत्संग होता है।
लीजिए, कल तक कांग्रेसी नेताओं के घुटने तोड़ने की धमकी देने वाले BJP विधायक Rameshwar Sharma ने अब यू टर्न ले लिया है। अब राम धुन जप रहे हैं।
और ये यही राम भक्तों की सबसे बड़ी जीत है कि जो राम विरोध तज रहा है और राम भक्ति में आ रहा है, तो राम भक्त फिर उसके लिए द्वार खोलकर उसका स्वागत और अभिवादन करें,
दरअसल मध्य प्रदेश में इन दिनों घुटना तोड़ पॉलिटिक्स चर्चा में है, जिसमें बयानवीर विधायक रामेश्वर और दिग्गी राजा में जंग छिड़ी है। कुछ दिनों पहले Rameshwar Sharma ने एक कार्यक्रम के दौरान मंच से ये कहा था कि कांग्रेस नेता अगर जनता के पास आते हैं तो उनके घुटने तोड़ दो, जिसके जवाब में Digvijay singh ने ट्वीट करते हुए लिखा कि मैं कांग्रेसी हूं, जिसमें ताकत हो मेरे घुटने तोड़ दे, मैं गांधीवादी हूं, हिंसा का जवाब अहिंसा से दूंगा। चौबीस नवंबर को मैं महात्मा गांधी की मूर्ति से Rameshwar Sharma के घर जाऊंगा। उनके घर जाकर प्रभु से उन्हें सद्बुद्धि देने के लिए एक घंटे तक रामधुन करूंगा। इधर Digvijay singh ने चौबीस तारीख को रामेश्वर के घर जाने की बात की तो उधर घुटना तोड़ विधायक जी खुद घुटनों पर आ गए, फौरन पलटी मारी, रामधुन की बात करने लगे। Digvijay singh के स्वागत के लिए अपने सरकारी आवास को सजाने में जुट गए। घर पर रामधुन की तैयारी पूरी हो गई, होर्डिंग, बैनर और झंडे भी लगाए गए। इतना ही नहीं, प्रसाद और भोजन की व्यवस्था भी की गई है।
आप देख सकते हैं कि विधायक Rameshwar Sharma ने उस एक्शन का रिएक्शन दिया है और वो रिएक्शन दिया है इस प्रकार की सजावट से। अपने कार्यालय को पूरी तरीके से सजा रहे हैं भगवान राम के पोस्टरों से। ये पूरा कार्यालय यहाँ पर आपको सजा हुआ नजर आएगा, क्योंकि उनका कहना है कि अगर कोई राम भक्त आएगा और रामधुन करेगा तो हम उसका स्वागत करेंगे। तो ये वाकई में अपने आप में जो अलग एक नज़ारा है वो देखने को मिलेगा कि जब Digvijay singh यहाँ पर आएंगे और उनका यहाँ पर विरोध नहीं, उनका स्वागत किया जाएगा। Rameshwar Sharma जी भी यहाँ पर मौजूद हैं, हम सीधे उनसे बात कर लेते हैं।
क्योंकि वो राम भक्त हैं, राम भक्त बनकर आ रहे हैं। और जो व्यक्ति राम बन के भक्त बनकर आ रहा है, बस उसके लिए स्वागत सत्कार करना ये हमारी नैतिक ड्यूटी है।
एक तरफ Rameshwar Sharma पूर्व सी एम Digvijay singh के स्वागत के लिए तैयार हैं, तो दूसरी तरफ Digvijay singh भी Rameshwar Sharma के घर रामधुन करने के लिए तैयार हैं। ऐसे में इस कार्यक्रम पर सबकी नजरें टिकी हुई हैं। यानी भोपाल में आज जबरदस्त पॉलिटिक्स ड्रामा देखने को मिल सकता है। भोपाल से जितेंद्र शर्मा के साथ टीम न्यूज नेशन।